Hello students, welcome to home study. तो कैसे हैं आप सब? So I hope you all are fine.
अभी भी आपके पास टाइम है, अगर आप अभी भी पढ़ना शुरू करेंगे तो आप आराम से एग्ज़ाम को क्लियर कर सकते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, एग्ज़ाम होना है मई में और तब से और ये चल रहा है नवंबर, तो आपके पास अच्छा खासा टाइम है। अगर आप स्टार्ट करते हैं आज से तो आप एग्ज़ाम ज़रूर क्लियर कर पाएंगे और बन पाएंगे टॉप।
तो इस Video में हम आज एक नया टॉपिक लेकर आए हैं, वो है neet2021 exam tips. ये एक एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है जो मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए होता है, यानी जो ट्वेल्थ पास करके किसी मेडिकल कॉलेज को लेना चाहते हैं, उन तो कॉलेज पाने के लिए उन्हें एक एंट्रेंस एग्ज़ाम देना पड़ता है स्टूडेंट्स, ताकि उन्हें कॉलेज मिल सके, चाहे वो गवर्नमेंट कॉलेज हो चाहे वो प्राइवेट कॉलेज हो। तो उसी कॉलेज को पाने के लिए जो एग्ज़ाम होता है उस एग्ज़ाम का नाम होता है नीट। को पूरा देखिएगा ताकि आप इसका हंड्रेड परसेंट बेनिफिट उठा सकें। टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, टॉपिक पे चलते हैं। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स, अगर आप कोई एग्ज़ाम देने जाते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आप कौन सा एग्ज़ाम देने जा रहे हैं। तो इस एग्ज़ाम का नाम है नीट, जिसका फुल फॉर्म होता है national eligibility cum entrance test. दूसरा होता है कि आपको पता होना चाहिए कि कौन सी कौन सी बॉडी इसे कंडक्ट करती है, यानी इसे इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कौन करवाता है। तो एनटीए इसे कंडक्ट करवाती है, जिसका नाम है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। पहले ये सीबीएसई कंडक्ट करवाती थी, लेकिन अभी एनटीए कंडक्ट करवाती है। मोड ऑफ एग्जाम इसका ऑफलाइन होता है, एमसीक्यू बेस्ड इसके क्वेश्चंस होते हैं, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आएंगे और, आ, और ऑफलाइन यानी पेन पेपर बेस्ड होगा। लैंग्वेजेस अभी तक 11 लैंग्वेजेस की बात इन्होंने की, यानी 11 लैंग्वेजेस में स्टूडेंट पेपर दे सकते हैं। English, Hindi, Assamese, Bengali, Gujarati, Marathi, Tamil, Telugu, Oriya, Kannada and Urdu. इन सारे लैंग्वेजेस में कोई भी स्टूडेंट नीट दे सकता है। Duration of exam three hours का ये एग्ज़ाम होता है, तीन घंटे का पेपर होता है। टोटल मार्क्स यानी कितने मार्क्स का ये पेपर होता है, तो 720 मार्क्स का ये पेपर होता है। 720 मार्क्स का ये पेपर होता है स्टूडेंट्स, और तीन घंटे तक एग्ज़ाम चलता है। एग्ज़ाम कोई पार्ट्स में नहीं चलता है, एग्ज़ाम कंटिन्यूटी में चलता है, कोई ब्रेक वगैरह कुछ भी नहीं होता है। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस पे आएंगे तो 180 क्वेश्चंस होते हैं, 180 क्वेश्चंस होते हैं। तो हर एक क्वेश्चन चार मार्क्स का होता है और अगर अगर आप सही आंसर दे रहे हैं तो आपको फोर मार्क्स मिल जाएंगे, अगर आप गलत आंसर दे रहे हैं तो आपका एक मार्क्स माइनस हो जाएगा। अगर आप आंसर नहीं दे रहे हैं, क्वेश्चन छोड़ दे रहे हैं, तो ना आपको कोई मार्क्स मिलेगा, ना आपके कोई मार्क्स कटेंगे। तो नेगेटिव मार्किंग वन मार्क्स की होती है। सब्जेक्ट्स इसमें कौन कौन से आते हैं? फिजिक्स आता है, केमिस्ट्री आता है, बायोलॉजी आता है। डेट्स की मैं बात कर लेती हूँ। इंपॉर्टेंट डेट्स का मतलब होता है कि इस एग्ज़ाम का जो प्रोसीजर होता है उसके लिए आपको फॉर्म भरना पड़ता है। फॉर्म आपको ऑनलाइन ही भरना होता है और वो फॉर्म आप जब निकल जाता है, एनटीए जब फॉर्म्स निकालती है तो आपको फॉर्म भरना होता है। फॉर्म भरने के बाद आप पूरी अपनी डिटेल्स डालिए, अपने टेंथ ट्वेल्थ का, टेंथ और ट्वेल्थ का अपना मार्क्स डालिए और अपने सब्जेक्ट्स डालिए, सब्जेक्ट वाइज आपको मार्क्स डालने हैं, अपना एड्रेस, आपकी सारी पर्सनल डाटा वो मांगते हैं, फिर वो आप फॉर्म भरेंगे। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आएगा फ़ीस का, फ़ीस आप भरेंगे, उसके बाद आपको आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन होता है, फिर हम फॉर्म में डिटेल्स भरते हैं, उसके बाद फीस भरते हैं। थ्री स्टेप का ये प्रोसेस होता है। फॉर्म हमारा जो निकलता है वो दिसंबर 2020 यानी इसी साल 2020 दिसंबर में फॉर्म आपका एप्लीकेशन फॉर्म निकल जाएगा। जनवरी 2021 में लास्ट डेट होता है एप्लीकेशन फॉर्म के सबमिशन का और फीस सबमिशन का भी लास्ट डेट ही होता है, यानी जनवरी तक आपको सारी चीज़ें सबमिट कर देनी है। फरवरी 2021 में आपका करेक्शन, अगर आपने फॉर्म में कोई गलती कर दी है फिलिंग में, फॉर्म फिलिंग में, तो आप करेक्शन कर सकते हैं। अप्रैल में आपका एडमिट कार्ड आ जाता है, यानी एग्जाम से 15 दिन पहले, एग्जाम के 15 दिन पहले एडमिट कार्ड आता है। मई फर्स्ट वीक में ही मोस्ट प्रोबेबली जो पहला संडे पड़ता है उसी में ये एग्जाम होता है, मई में ही होगा इस अगले साल भी। इस साल कोविड नाइन्टीन की वजह से एग्ज़ाम लेट हुआ था, लेकिन अगले साल अभी तक एग्ज़ाम की डेट्स नहीं आई हैं स्टूडेंट्स, लेकिन जो एक्सपेक्टेड मंथ और एक्सपेक्टेड टाइम होता है उसके हिसाब से जो अभी डाटा आ रहा है उसी के हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ। और इसी मंथ में सारा प्रोसेस होने वाला है। डेट जो आने वाली है वो डेट आपको जल्द ही पता चल जाएगी, कुछ ही मंथ्स में डेट भी आ जाएगी। मई में ही फिर ओ एम आर यानी एग्ज़ाम के करीब करीब दो हफ्ते बाद ओ एम आर शीट्स और आंसर शीट्स दोनों ही रिलीज़ हो जाते हैं, जो कि एन टी ए रिलीज़ करता है। तो आ, आपको आपके पास क्वेश्चन पेपर तो होता ही है, तो आप टैली भी करके एक एक्सपेक्टेड अपना मार्क्स निकाल सकते हैं। जून में यानी करेक्ट एग्ज़ाम के वन मंथ बाद ही रिजल्ट आता है, एक महीने के बाद ही रिजल्ट आ जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लेता है रिजल्ट आने में। और जून से ही काउंसलिंग शुरू हो जाती है, यानी बच्चों को जो एडमिशन प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाता है। आप कॉलेज कॉलेज के लिए आप अपना नाम दे सकते हैं, आप कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हैं। और अलॉटमेंट ऑफ सीट्स यानी जुलाई तक अलॉटमेंट्स हो जाती हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली अगस्त में कॉलेजेस स्टार्ट हो जाते हैं। तो ये पूरा स्टेप होता है, ये डेट्स इंपॉर्टेंट। एलिजिबिलिटी जो होती है वो मिनिमम सेवनटीन ईयर्स, यानी आप मिनिमम सत्रह साल के तो होने चाहिए। मैक्सिमम एज लिमिट इसका अभी कुछ खास नहीं है, लेकिन आप इतना समझ लीजिए कि मिनिमम सेवनटीन ईयर्स होना ही चाहिए। इंडियन सिटीजनशिप होनी चाहिए, OCI, overseas citizen of India and NRIs can apply for exams. ये तो बताया कि कौन से स्टूडेंट्स एग्जाम को अप्लाई, एग्जाम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Ten plus two passed out होने चाहिए of course, and PCB subjects आपके पास होने चाहिए। अगर आपके पास मैथ्स भी है तो कोई दिक्कत नहीं, और कोई सब्जेक्ट है तो दिक्कत नहीं है, लेकिन फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी ये तीनों सब्जेक्ट्स आपके पास होने चाहिए और तीनों ही सब्जेक्ट्स में आप करीब करीब पचास परसेंट से पचास परसेंट मार्क्स से पास होने ही चाहिए।
क्वालिफाइंग मार्क्स, ये क्वालिफाइंग मार्क्स उसका है कि आप नीट में आपको कितने मार्क्स चाहिए कि आपको कॉलेज मिल जाए। तो 50% जनरल कैटेगरी के लिए, यानी अगर 720 का पेपर है तो उसमें से 360 मार्क्स आपको लाने ही लाने हैं क्वालिफाई होने के लिए, उसके बाद ही आपको कोई कॉलेज मिल सकता है। लेकिन स्टूडेंट 360 में अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको कोई गवर्नमेंट एमबीबीएस सीट तो नहीं मिलने वाला है, प्राइवेट आपको मिल जाएंगे, उतने में आप क्वालिफाई हो जाओगे। लेकिन अगर आपको एमबीबीएस कॉलेज चाहिए या गवर्नमेंट का कोई अच्छा कॉलेज चाहिए, टॉप कॉलेजेस चाहिए, तो उसके लिए स्टूडेंट्स आपको मिनिमम 550 प्लस मार्क्स लाने पड़ेंगे ही पड़ेंगे। यानी आपका जो टारगेट होना चाहिए वो मिनिमम 550 मार्क्स प्लस ही होना चाहिए, उससे कम का टारगेट मत रखिएगा। उससे कम का अगर आप मार्क्स आएंगे तो आपको बीडीएस मिल सकता है। 360 में आपको बीएमएस या फिर बीएचएमएस मिल जाएगा, वो भी प्राइवेट में मिलेगा, गवर्नमेंट में तो उसके लिए भी आपको 400 प्लस लाना पड़ेगा। जनरल पीएच कैटेगरी के लिए 45% होता है qualifying marks, SC ST and OBC के लिए 40% कट ऑफ जाती है। एग्जाम का pattern देखिए कैसा होता है। फिजिक्स में 45 क्वेश्चंस आते हैं जो कि 180 मार्क्स के होते हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन 4 मार्क्स का होता है स्टूडेंट्स, तो 45 क्वेश्चंस मिलके 180 मार्क्स बनाते हैं। केमिस्ट्री में भी 45 क्वेश्चंस आते हैं 180 मार्क्स के लिए। बायोलॉजी में आपके 90 क्वेश्चंस आते हैं जो कि 360 मार्क्स के लिए होते हैं। बुक्स में आपको कुछ सजेस्ट करना चाहूँगी। बुक्स जो देखिए स्टूडेंट्स, जो बुक्स होती हैं वो आप सबसे इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं अगर आप कोई एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। अगर आपने एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन किया और अगर आपने कोई बुक ढंग से नहीं चूज़ की तो आपके मार्क्स तो कुछ भी नहीं आ पाएंगे, क्योंकि अगर आपके कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं है, वो बुक जो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। देखिए आप कोचिंग जा रहे हैं, आपने कोचिंग्स ले रखी हैं, आप स्कूल में पढ़ रहे हैं या सेल्फ स्टडी कर रहे हैं या ऑनलाइन पढ़ रहे हैं या जो भी आप कर रहे हैं, वो तो एक अलग चीज़ हो जाती है, उससे तो आपकी चीज़ें क्लियर हो रही हैं। लेकिन बुक्स जो होती हैं उनसे आप कॉन्सेप्ट्स को जो बाइंड अप होता है ना वो करते हैं, यानी सारे कॉन्सेप्ट्स को इकट्ठा करते हो, तो वो बुक्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो इसलिए बुक्स बहुत अच्छा सेलेक्ट करना बहुत ज़रूरी होता है। तो जो मैं आपको बोलना चाहूँगी, एन सी ई आर टी, इस बुक को अगर आपने छोड़ दिया ना, उस दिन आप भूल जाना कि आप नीट का एग्ज़ाम क्लियर कर पाओगे, कि एन सी ई आर टी एक ऐसी किताब है जिसमें सारा खजाना भरा पड़ा है। तो उस खजाने को चुरा लीजिए ज़रा सा और इस बुक को ज़रा सा पढ़ लीजिए, ज़रा नहीं पूरा ही पढ़ लीजिएगा। और एकदम मैं तो कहती हूँ कि चाहे फिजिक्स स्टूडेंट्स गलती क्या करते हैं कि फिजिक्स में एन सी ई आर टी को नहीं पढ़ते हैं, वो बोलते हैं कि फिजिक्स में सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे, केमिस्ट्री में हम रिएक्शंस रट्टा मार लेंगे और बायोलॉजी के लिए हम बुक पढ़ लेंगे, साथ ही साथ एमसीक्यू भी सॉल्व कर लेंगे और थोड़ा एक्स्ट्रा भी बायोलॉजी के लिए। वो लोग एमबीबीएस लेवल की पढ़ाई करने लगते हैं, तो फिर वो कभी पास नहीं हो सकते नीट का एग्जाम। NEET exam बहुत ही बेसिक लेवल का एग्जाम होता है स्टूडेंट्स, 10+2 पास आउट्स के लिए ही होता है ना वो, तो उतने ही लेवल का आप ही पढ़िए। और उस लेवल में जो बेस्ट बुक्स होती हैं वो होती हैं एन सी ई आर टी की। अपना इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास की बुक उठाइए एन सी ई आर टी की, और अपना फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सारी एनसीईआरटी की बुक पढ़ लीजिए। देखिए स्टूडेंट, ज़्यादा बुक नहीं होगी, बायोलॉजी की एक ही किताब होती है, फिजिक्स और केमिस्ट्री में दो पार्ट्स हो जाते हैं, लेकिन आप पढ़ना स्टार्ट करेंगे तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। आपको एनसीईआरटी को अच्छे से, बहुत अच्छे से क्लियर करना है और ऐसा नहीं कि आप रीडिंग करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, पेज पलटते जा रहे हैं, रीडिंग लाइन रीड करते जा रहे हैं और आपके पल्ले तो कुछ पड़ ही नहीं रहा है, तो आपके सर से ऊपर से जाएगा वो, तो आपके मार्क्स भी सर के ऊपर से ही आएंगे। तो अगर आपको ऐसा मार्क्स चाहिए जो आपको सेटिस्फाई रखें तो उसके लिए एनसीईआरटी की line by line, word to word आपको जो है अच्छे से उसको क्लियर करना होता है। स्टूडेंट्स, बहुत सारे सारे कंसेप्ट क्लियर कीजिए। अब वो कंसेप्ट कहाँ क्लियर होते हैं? वो क्लियर होते हैं आपकी कोचिंग में, आपकी ऑनलाइन क्लासेस में, आपकी, आपके स्कूल में, आपके, आपका जो भी ट्यूटर आपको पढ़ा रहा है वो आपके कंसेप्ट क्लियर करेगा। बेसिक लेवल का मैं, मैं जो वीडियोस बनाती हूँ, मैं मेरी वीडियोस में एनसीईआरटी की बुक के ही चैप्टर्स लेती हूँ। मैं साइंस सब्जेक्ट पढ़ाती हूँ और इलेवेंथ और ट्वेल्थ को बायोलॉजी पढ़ाती हूँ, तो मैं मेरी वीडियोस में सिर्फ एनसीईआरटी को ही अच्छे से क्लियर करती हूँ। यानी एनसीईआरटी की बुक में जो लाइन दी गई है उसको क्लियर होना आपको बहुत ज़रूरी है। कभी-कभी सीधा लाइन का क्वेश्चन उठा के दे देते हैं एमसीक्यू में, और, और ये मत सोचिएगा कि एमसीक्यू है तो बहुत ईजी है, कुछ भी हम टिक करके आ जाएंगे। नहीं, ऐसा नहीं होता। बहुत रिजेंबल्ड आपके ऑप्शंस होते हैं, आप कंफ्यूज हो जाएंगे सब में। चाहे आप कितना भी पढ़ के गए हो, आप क्वेश्चन पेपर देने बैठेंगे तो आपको हर आंसर सही लगेगा। तो उसके लिए जो टिप होती है वो ये होती है कि आप एनसीईआरटी को बहुत अच्छे से पढ़िए। कम से कम एग्जाम देने से पहले चार बार तो आपको, चार से पाँच बार मैं तो कहती हूँ कि आपको एनसीईआरटी की किताबों को अच्छे से रीड करना होता है। तीन से चार बार भी चलेगा, चाहे वो फिजिक्स हो। फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए मैं तीन चार बार नहीं कहूँगी, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री के लिए आप एक बार या दो बार भी अच्छे से पढ़ के कंसेप्ट क्लियर करके और आप आगे एमसीक्यू वगैरह सॉल्व करेंगे तो बहुत ही मोर देन इनफ है। एक मैं आपको और बात बताना चाहती हूँ। देखिए स्टूडेंट्स, आप बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिजिक्स के लिए एनसीईआरटी के लिए एनसीईआरटी तो पढ़ रहे हो, लेकिन उसके साथ साथ आपको कुछ ऐसी बुक्स चाहिए होती हैं जिन बुक्स के थ्रू आप थोड़ा एक्स्ट्रा नॉलेज लेते हो ताकि वही चीज़ जो आप पढ़ रहे हो वो थोड़ी सी और एक्सप्लोर हो सके। एंड then उसके बाद आपको एमसीक्यू सॉल्व करना होता है, एंड then finally आपको PYQs, that is previous year questions आपको सॉल्व करने होते हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अगर आप सॉल्व नहीं कर रहे हो ना तो आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा क्वेश्चन पे क्वेश्चन जब आप एग्जाम देने जाओगे ना तो एग्जाम देना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। तो इसीलिए मैं तो कहती हूँ एग्जाम देने के दो मंथ पहले तक अपना ये सारा प्रोसेस कर लीजिए और दो महीने जो आपके बचेंगे एग्जाम के टाइम पे, एग्जाम आने से पहले, यानी आपका एग्जाम अगर मई में है तो मैं कहती हूँ कि मार्च तक सब कुछ कंप्लीट कर लीजिए। तो मार्च और अप्रैल में ये जो टू मंथ्स होते हैं, क्योंकि एग्जाम आपका mostly first week of May में ही होता है, तो मई में आप पढ़ेंगे ऐसा तो सोचिएगा भी मत। तो फिर आपके पास मार्च और अप्रैल का टाइम है। मार्च और अप्रैल में आपको क्या करना है, पी वाई क्यूज़ करने हैं। तीन घंटे बैठ जाइए और तीन तीन घंटे बैठ के आप अपना क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया करिए। दिन में अगर आप दो पेपर भी सॉल्व कर रहे हैं तो बहुत है। ऐसा नहीं है कि आपको मेडिकल का एग्ज़ाम देना है तो फिर आपको घंटों घंटों पढ़ना है, दस घंटे, पंद्रह घंटे, अठारह घंटे। नहीं स्टूडेंट्स, थिंग इज़ कि आपका कंसेप्ट क्लियर होना ज़रूरी है। थिंग इज़ कि आपको जो चीज़ आप पढ़ रहे हो वो समझ में आना ज़रूरी है। और अपने आप को इन्वॉल्व रखिए, मस्ती भी कीजिए थोड़ी सी, साथ साथ में आप फैमिली और फ्रेंड्स के साथ टाइम स्पेंड कर सकते हैं, हैंग आउट कर सकते हैं, आप चिल कर सकते हो, मूवीज़ दे सक देख सकते हो। और ठीक है यार, एक लेवल पे थोड़ी चीज़ें चलती हैं, लेकिन आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको पढ़ाई के लिए भी अपना टाइम देना है। उसके साथ साथ आपको थोड़ा सा अपने माइंड को हैंग आउट भी करना है, अपने माइंड को फ्रेश भी करना है। तो आप थोड़ा सा घूम लो, थोड़ा सा फ्रेश हो लो, बाहर वॉक कर लो, फिजिकल हेल्थ का ध्यान रखो, डाइट अच्छी रखो, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो आई होप कि आपको ये चीज़ें समझ में आई हैं। और अगर आपको कोई डाउट है, आपको मुझसे कुछ टिप्स लेने हैं या मोटिवेशनल बातें जाननी हो तो उसके लिए भी मुझे सजेस्ट करिएगा, मैं आपको ज़रूर उसके लिए एक वीडियो बना के दूँगी। तो आ जाते हैं हमारे टॉपिक पे। तो फिज़िक्स के लिए तो D C Pandey volume one and volume two best है। देखिए एच सी वर्मा भी अच्छी है, एच सी वर्मा लेकिन कंसेप्ट्स के लिए अच्छी है। और बहुत ज़्यादा आप बुक की ढेर लगा लेंगे ना तो आप पढ़ कुछ नहीं पाएंगे, सच्ची बोल रही हूँ। एन सी ई आर टी पढ़िए, एन सी ई आर टी पढ़ने के बाद एन सी ई आर टी के क्वेश्चंस, पहले तो एन सी ई आर टी के क्वेश्चन कर लीजिए। एन सी ई आर टी के क्वेश्चन आपके जब कंप्लीट हो जाते हैं तब आप आइए अपनी रेफरेंस बुक पे। रेफरेंस बुक में फिजिक्स के लिए तो D C Pandey volume one and volume two तो बहुत ही बेस्ट है। इसमें जो एम सी क्यूज़ दिए गए हैं वो बेसिक लेवल से स्टार्ट होकर हार्ड लेवल तक जाते हैं, तो वो आप कर लीजिए। आउट ऑफ द कोर्स कुछ भी नहीं इसमें होता है। तो आई होप कि तो मेरे मेरा तो यही सजेशन है कि ये बुक बहुत बेस्ट है। इसके अलावा अगर आपके टीचर्स और आपकी कोचिंग के टीचर्स, स्कूल के टीचर्स या आपका कोई भी मेंटर ट्यूटर जो है वो आपको कोई और बुक सजेस्ट कर रहा है तो आप उसको भी देख लीजिए, लेकिन बहुत ज़्यादा बुक मत रखिए अपने पास, एक दो बुक इनफ है हर सब्जेक्ट के लिए। उसी को देखिए, एक बुक को आप सौ बार पढ़िए वो ज़्यादा बेटर है कि आप सौ बुक को एक बार अच्छे से एक बार पढ़ें वो भी क्लियर ना हो। तो बेटर है कि आप एक बुक को सौ बार सौ बार पढ़ें ना, तो फिर आपकी सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। केमिस्ट्री में इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री होती है, ऑर्गेनिक और फिजिकल तीन केमिस्ट्री में डिवाइड किया गया है। और ये अच्छी भी अच्छा भी है कि आप केमिस्ट्री को तीन पार्ट्स में डिवाइड करके पढ़ें। केमिस्ट्री पूरी सेम नहीं होती, केमिस्ट्री तीन टाइप की होती है। इनऑर्गेनिक के लिए J D Lee is best, organic and inorganic के लिए, ऑर्गेनिक और फिजिकल के लिए ओपी टंडन ठीक है। एम टी जी फिंगरप्रिंट्स नाम की एक बुक आती है, वो आप केमिस्ट्री और फिजिक्स और बायोलॉजी तीनों के लिए एम सी क्यू सॉल्विंग के लिए ले सकते हैं। थोड़े से उसमें एरर्स होते हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बोल रही हूँ कि ठीक है यार, कोई और ये वीडियो कोई भी रिकमेंडेड वीडियो नहीं है, किसी ने मुझे सजेशन नहीं दिया इस वीडियो। ये वीडियो जो मैं बना रही हूँ ये मैं सेल्फ बेस पे बना रही हूँ। एग्जाम और इन सारी चीज़ों के बारे में नॉलेज इन्फॉर्मेशन ली है, उस इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे मैं आपको बता रही हूँ कि ये बुक्स जो होती हैं ये मैक्सिमम स्टूडेंट्स प्रेफर करते हैं और उनके अच्छे मार्क्स आ जाते हैं, तो मैं इसलिए आपको ये बुक भी सजेस्ट कर रही हूँ।
तो साथ में अगर आपके पास एमसीक्यू के लिए कोई और बुक है तो आप ले सकते हैं, लेकिन एमसीक्यू की एक बुक होनी ज़रूरी है।
हालाँकि
फिजिक्स में डीसी पांडे में इतने क्वेश्चंस होते हैं कि आप एमसीक्यू सॉल्व करें तो हो जाएगा। एमसीक्यू के लिए मैं दूसरी बुक सजेस्ट नहीं करूँगी, आप इसी बुक में काम चलाइए। बायोलॉजी के लिए ट्रूमैन्स एलिमेंट्री बायो सच में बहुत अच्छी बुक है ये, वॉल्यूम वन एंड वॉल्यूम टू। बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझे कहते हैं कि मैम ये बुक अच्छी है, इसको पढ़ने से कंसेप्ट बहुत अच्छे से खासे क्लियर हो जाते हैं। पर बायोलॉजी के लिए आप एक बात कभी मत भूलिएगा, एनसीईआरटी मत छोड़िएगा। एनसीईआरटी आपने छोड़ दी तो आप गए। टिप्स जो मैं आपको देना चाहती हूँ, तो सबसे पहले बायोलॉजी के लिए कि read NCERT book full line to line and word to word three to four times before exam. वही मैंने अभी आपको समझाया, एग्जाम के पहले तीन से चार बार एनसीईआरटी की book word to word line to line आपको याद होनी चाहिए, तब समझिए कि आप बायो के लिए बिल्कुल प्रिपेयर हैं। केमिस्ट्री में आपको रिएक्शंस तो याद करनी है, लेकिन रट्टा मत मारिएगा। देखिए रिएक्शंस को समझने की कोशिश कीजिए कि रिएक्शंस ऐसे हो क्यों रहे हैं और क्या हो रहा है उसमें। साथ ही साथ मैं आपको ये सजेस्ट करूँगी कि आप अपने कंसेप्ट भी क्लियर कीजिए, एनसीईआरटी को तो बिल्कुल पढ़िए, और अपना एनसीईआरटी से कंसेप्ट क्लियर करने के बाद आप एमसीक्यू सॉल्व कीजिए। एमसीक्यू आपको बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री तीनों में ही एमसीक्यू सॉल्व करना होता है। फिजिक्स के लिए clear concepts and solve as much as MCQ you can solve every day. तो फिजिक्स आपको एवरी डे सॉल्व करना होता है। वैसे ही सजेस्ट सजेशन होता है, कोई स्टूडेंट दो सब्जेक्ट्स एवरी डे ले लेते हैं, कोई स्टूडेंट एक ही सब्जेक्ट को करते हैं, लेकिन एक ही सब्जेक्ट को आप एक हफ्ते तक कीजिए, फिर अगले सब्जेक्ट को आप एक हफ्ते बाद उठाइए, तो इससे आपके सारे पिछले कंसेप्ट भूल जाते हैं। तो मैं तो ये सजेस्ट करूँगी कि डेली हर सब्जेक्ट को पढ़ते रहिए और जब तक एग्ज़ाम नहीं होता आप डेली तीनों सब्जेक्ट्स को पढ़िए। तो आप टाइम अपना मैनेज कर लीजिए, मॉर्निंग, इवनिंग, आफ्टरनून, नाइट, जो जैसे भी आप पढ़ते हैं उस हिसाब से अपना टाइम बना लीजिए और तीनों सब्जेक्ट्स को और तीनों सब्जेक्ट्स को कर लीजिए। तो आई थिंक स्टूडेंट आज के लिए जो मैंने आपको टिप दिया वो इतना ही है।
मैं आप
आपको बताना चाहूँगी कि एग्ज़ाम के टाइम पे बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेते और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं होती। आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, आप एग्ज़ाम हॉल में बैठिए, आपने प्रैक्टिस किया, आपने पढ़ाई की, आपने मेहनत की है, तो आप डेफिनेटली सक्सेस करेंगे। क्यों आपको टेंशन और लेने की ज़रूरत ही नहीं है। एक बात और मैं आपको बताना चाहती हूँ स्टूडेंट्स कि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो जिन्होंने ड्रॉप लिया होगा या फिर जिन्होंने जो ट्वेल्थ में होंगे, एलेवेंथ में होंगे, टेंथ में होंगे, नाइन्थ में होंगे, उससे भी छोटे हो सक छोटी क्लासेस के हो सकते हैं जो वॉच कर रहे हैं ये वीडियो, क्योंकि उन्हें भी यही एग्ज़ाम देना है, या फिर सेकेंड ड्रॉप में होंगे, या इवन बीएससी के स्टूडेंट्स भी होते हैं कुछ जो एग्ज़ाम देने के लिए प्रिपेयर करते हैं, तो भी स्टेज में हैं।
तो आप
मैं आपको इतना सजेस्ट करना चाहूँगी कि एनसीईआरटी को बिल्कुल मत छोड़िएगा। NCERT is base, NCERT is core, उसी पे आप टच में रहिएगा और एनसीईआरटी को डेली मैं तो कहती हूँ एक बार रीड ज़रूर कीजिएगा। जितने भी चैप्टर्स हैं उनको कैलकुलेट कीजिए, अपना एक प्रॉपर टाइम टेबल बनाइए और उसी से टच करके आप अपने वर्क को कीजिए, तो डेफिनेटली आपका क्लियर हो जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। फ्री माइंड होके प्रिपेयर कीजिए एंड मोटिवेटेड रहिए, that is the most important thing. And if you want to get kind of motivational videos from me, तो definitely I make some motivational videos for you all, but उससे पहले आप मुझे सजेस्ट ज़रूर कीजिएगा। तो अगर आप मुझे सजेस्ट कर रहे हैं तो मैं डेफिनेटली वो वीडियो बनाऊंगी। So thank you, thanks for watching my video and make sure आप Home Study की वीडियोस के टच में रहिए। सिक्स टू टेंथ के स्टूडेंट हैं तो साइंस पढ़ने के लिए आप मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिए, और अगर आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ के सब्जेक्ट हैं तो बायोलॉजी पढ़ने के लिए मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, नई एनर्जी के साथ। तब तक के लिए take care of yourself and bye bye students.
Subscribe कीजिए मेरे Home Study यूट्यूब चैनल को और घंटे को भी बजा दीजिए, क्योंकि अगर आप घंटा बजाएंगे तभी आपके फ़ोन की घंटी बजेगी।